सामले रंग की बस इतनी सी कहानी है क्या मीरा क्या राधा इसकी तो पूरी दुनिया दिवानी है क्रिश्ण जर्मास्टमी की हार्दिक शुबकामनाई आज है बारा अगस्त और शाम के बज़ गए है छे तो मैं आपको फ्रेंड्स अपने जन क्रिश्ण जर्मास्टमी की जो मैंने तयारिया की है वो मैं दिखा रही हूँ मैंने सोचा कि इसके लिए भी एक वीडियो बना देते हैं क्योंकि बिना एक भी रुपया मैंने बहार से खर्च की है जो भी मेरे पास घर में समान था मैंने अपनी अपने क्रिश्ण जी के लिए जूला बनाया है और ये तयारिया की है जो मैं आपको दिखा रही हूँ आप देखिए आपको अच्छी लगे तो बता न ये देखिए तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ अपने ठाकुर जी की क्रिश्ण जी की तो में पास क्रिश्ण जी तो नहीं थे मैंने इनको ओट्स की आठे से बनाया है और इसमें ब्ल्यू कलर देने के लिए मैंने आठे में थोड़ा सा कप्ड़े दोने वाला जो नील होता है जो कप्ड़े में सफेदी के लिए हम डालते है वो मैंने मिक्स कर दिया था जिससे की थोड़ा सा नीला रंग हो जाए होता है ना क्रिश्ण जी का रंग थोड़ा सा ब्ल्यू ब्ल्यू होता है उसके लिए मैंने नील मिक्स कर दिया था जिससे की ये नीले हो जाए और ये जो आपको इसमें थोड़ा सा ये दिखाई दे रहा है ये वाला कलर येलो वाला ये मैंने आटा वाइट ही लगाया था कि ये जैकिट वाइट रहे तो अच्छा रहेगा लेकिन ये शायद थोड़ी येलो हो गई है क्योंकि मैने इस से पहले दोती, जो कृश्ण जी ने दोती डाली हुई है नीचे येलो क मैंने के समस्के पूर्डी को ज्यूर्डी वार उन्हें नगे文 है कि अनुधन का इस में पूर्टे मैंने माखन वाकाई हुई पता नहीं आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है कि नहीं देखिए यह देखिए तो यह मटकी बनाई हुई है और यह मटकी भी मैंने ओट्स के आटे में मैंने थोड़ा सा सिंदूर डाल दिया था तो यह रैड हो गए थी और फिर मैंने इसको बाद में जब यह सूप गया अच्छे से तो नेल पेंट रैड कलर का नेल पेंट कर दिया था अच्छे से कैप्चर करके मैं दिखा देती हूँ आपको यह देखो यह देखो यह देखो यह देखिए तो यह ऐसे मैंने इसको बनाया और फिर उसके बाद मैंने उन से कहना ची कि अपने बाल बना दिये औ और आखे लगा दी है छोटी छोटी जो मेरे पास मात्य पर लगाने वाली बिंदिया थी उसमें से वाइट कलर की निकाल के उसके मैंने बिंदी बना दी और सीर पे मुकुट बनाने के लिए मेरे पास एक इस तरह का यह थोड़ा सा ब्रोकित का कपड़ा पड़ा था इसके अंदर मैंने कागज लगाया इसको बस गोल-गोल रैट किया है और इसको पंच किया है और जो शायद आपको दिखाई भी दे रहा होगा यह देखिए इसको मैंने रोक दिया कि किसी तरह से बस रुख जाए क्योंकि जो मैंने मुकुट बनाया था वो मैं रिंग से बनाने की कोशिश कर रही थी लेकिन रिंग वाला रुक नहीं रहा था बार-बार गिरे जा रहा था शायद काना जी उसको लगाना नहीं चाहते थे ये वाला उनको पसंद आया होगा तो ऐसे मैंने अपने काना जी बनाए है मेरे पास काना जी तो बिल्कुल भी नहीं थे और ये आपको जो रैड कलर में दिखाई दे रही है ऐसे ये लंबी स्टिक ये वाली ये मैंने इनकी बासुरी बनाई है बासुरी मैंने माचिस के सीख से बनाई है इसके उपर मैंने रैड कलर का धागा लप्रेटा है तो उससे मेरी ये भी बन गई है और आब ये मैं जूला बताती हूँ ये जो मैंने जूला बनाया है जिस पे ठाकुर जी हमारे बैठे हुए है तो ये जूला मैंने बनाया है धूबत्ती के डब्बे से तो धूबत्ती के डब्बे का एक कवर इसको मैंने उपर का कवर निकाल दिया और उसको अंदर वाले को फॉइल पेपर से रैप करके उसके उपर बहार ये रिबिल लगा दिया है ये वाला ऐसे रिबन लगा दिया बहार किनारी किनारी पर मेरे पास ribbon था न तो मैंने ribbon लगा दिया तो ऐसे करके मेरे कहाना जी तो बन गए देखिए मेरे ख्याल से इतने भी बुरे नहीं है मुझे तो beautiful लग रहे है अच्छे लग रहे है उसके बाद मैं बात करती हूँ जूले की मैंने जूला कैसे बनाया है जूले के लिए मेरे पास ये stick पड़ी हुई थी एक, दो और एक, ये तीन, ये तीन मेरे पास stick थी तो ये इसको मैंने ऐसी wrap करके रखा हुआ था ये मेरे पास इस तरह से मैंने कोई एक चीज बनाई थी ये ऐसे सजाने के लिए उसके लिए ये ऐसे ही तयार करके रखी हुई थी बस मुझे कुछ नहीं करना पड़ा मैंने ये लिए cup लिए हैं ये चाई वाले cup हैं कुलड cup है आपके पास जो भी हूँ ये आपने करना है तो कर लीजे वरना सिर्फ देख लीजे ये मेरे कुलड cup है इनके ओपर मैंने फॉल पेपर रैप करके और ये मेरे कंगन है ये जो है इसके ओपर है अच्छे से सेट भी हो गया है ये ये खिल रहा है या इसा कुछ नहीं है बहुत अच्छे सेट अब मैं बात करती हूँ पीछे जो मैंने पहाड बनाए है ये मैंने बस और कुछ भी नहीं है बड़ा ही सिंपल है चार इस्टिक लिए हैं लकडिया लिए हैं छोटी बड़ी साइज की सब सेम नहीं लेनी क्योंकि फिर तो कुछ अच्छा नहीं लगेगा पहाड तो हुचानी चाहिए होता है उसके उपर मैंने वाइट कलर का एक कपड़ा था मेरे पास आप देख सकते हैं यह कपड़ा था इस तरह का एक उसको मैंने इसके उपर कही कहीं जैसे रिशेम कोई सेप्ञाओ दिया और और लाइटिंग ने और पिर्षी ज़क दिखा देरी हैं यह मैंने फुलवारि रख दी है काना जी के लिए आम रख दिये हैं जो इस यह ओ है यह जो जो कॉसमी में这 लीड की है यह मैंने इस निकाला है पने इस फ्लाइर्स मेंने से निकाला है इस में यहरे बशा पाण्ज था इससे निकाले लगा दिया और यह दो मोर पंक्ष थे, मैंने इस तरह का मैंने इस तरह का मैंने इस तरह का पूरा सेक हैं पर यह यह उसत पनक है लिया था मैंने तो यह, इसमें मुझे से 2 निकाल कर लगा हैं तो काणाची के पास मोर पंक भी होना बहुत जेए army है और यह मेरा er injectी और और जिसे कानची की सरपे एक छट हो जाए संदर सी उनका और ये बस ये तो वही है जो सूटों में लगाने के लिए लटकन आती है ये बस लटकन मैने लगा दी और तो बैने कुछ में लगाया अपस को अनने से ये बिना किसी खर्चे के भी बहुत अच्छा बन गया अच्छ बना दिया है अब देखो कैसे मज़े से काना जी मस्ती से जूल रहे हैं मज़े ले रहे हैं पूरे बज़े ले रहे हैं जाल कर रहे हैं पूरत इसमेरे अक्ति आधे फिर आधे ले फिर्ट हम इसे फिर्ट आपको मेरी और खेले लाइक तो लाइक तार दिया पर दो को अढन कि राएयक गुझ दू नह जो को बुदिके लाएयक गार्ण explaining को टईयों दू!